नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग। आप सभी को मेरी तरफ से नव वर्ष की यानी कि नए साल की बहुत बहुत शुभकामनाएं। जल्दी से प्यारे बच्चों सभी लोग जुड़ जाएंगे। मैं किरण सागर एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपके अपने प्यारे परिवार, आपके प्यारे चैनल Rojgar with Ankit पर। बेटा ये क्लास आपकी डेली नौ बजे रहती है, नौ से साढ़े नौ, आधे घंटे का वोकैब शो होता है जिसमें हम एसएससी के प्रीवियस ईयर में आए हुए क्वेश्चंस और एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस को स्टडी करते हैं, सीखते हैं, ताकि हमारे आने वाले एग्जाम्स में वोकैबुलरी की वजह से हमारा किसी भी तरह का एक भी क्वेश्चन गलत ना हो। सभी लोग जल्दी से जुड़ जाएंगे, क्लास को थोड़ा सा शेयर कर देंगे, अपने दोस्तों को जल्दी से बुला लेंगे, भाई क्लास हो चुकी है स्टार्ट। और नए साल की शुरुआत हम एक नई क्लास के साथ करें। जैसे आपने देखा भी आज मैंने अपना क्लास का थंबनेल भी चेंज करवा लिया है ना। तो जो अब तक आपने छोड़ दिया वो छोड़ दिया, जो दो हज़ार तेईस में गलतियां हो गई वो हो गई है ना। दो हज़ार चौबीस के इस पहले दिन के साथ एक नई शुरुआत करते हैं और फिर से एक बार जहां कमियां रह गई थी उन सभी कमियों को पूरा करते हुए एक नई तैयारी के साथ जुड़ते हैं, ताकि इस साल के आने वाले एग्जाम्स में से किसी एक एग्जाम में आपका सिलेक्शन जरूर जरूर हो जाए। आप सभी को हैप्पी हैप्पी न्यू ईयर। जल्दी से सभी लोग जुड़ जाएंगे। राम राम भाई सभी को, आ जाइए जल्दी से, जल्दी से आ जाएंगे सभी लोग, क्लास में कनेक्ट हो जाएंगे। क्लास करते हैं स्टार्ट। आज फिर से आप सभी के लिए पिक्चर्स बेस्ड वोकैबुलरी में लेकर आई हूँ। आज हम बात करेंगे जनरली एनिमल्स या फिर ह्यूमंस रहते कहाँ पर है, यानी कि होम या शेल्टर्स की, सभी के घरों की आज हम बात करेंगे। होम्स या फिर आप कह सकते हैं शेल्टर्स की। आज हम बात करने वाले हैं ऐसे वर्ड्स की, ऐसे वर्ड्स की जो क्या करते हैं भाई, जो डिनोट करते हैं प्लेसेस को। क्या करते हैं? डिनोट करते हैं प्लेसेस को। <clears throat> वर्ड्स डिनोटिंग प्लेसेस, ठीक है, प्लेसेस के बारे में बात करेंगे, सभी के घरों की बात करेंगे आज हम, किसके घर को क्या कहते हैं या फिर किस वर्ड को किस तरह का घर कहा जाता है। <clears throat> चलिए भाई, तो सबसे पहला भाई यहाँ पर प्लेस क्या है? अबैटर है भाई, इसे हम पढ़ते हैं अबैटर, ठीक है। भले ये पहला है, हम तो चाहेंगे ये आखिरी ही हो, क्योंकि ये एक ऐसी प्लेस होती है जहां पर एनिमल्स का जो मांस है वो काट कर बेचा जाता है, ठीक है। अबैटर एक ऐसे जगह होती है जिसे हम हिंदी में क्या कहते हैं, हिंदी में हम इसे कसाई घर कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चे? इसे हम हिंदी में कसाई घर कहते हैं, कसाई घर या फिर कसाई खाना आपने सुना होगा, मतलब जहां पर ये बेचारे बेजुबान जानवरों को मारा और काटा जाता है। अ प्लेस ऑफ मीट नहीं, a place where animals are slaughtered. क्या लिखा जाएगा? अ प्लेस, एक ऐसा स्थान, अ प्लेस वेयर, जहां पर, where animals are, animals are slaughtered, ठीक है, एनिमल्स आर स्लॉटर्ड। स्लॉटर का मतलब होता है कसना, यानी कि काट देना, मार देना, ठीक है भाई, आर स्लॉटर्ड।
ठीक है। अब ये जो पर्सन है जो ये काम करता है, जिसे हम कसाई कहते हैं बच्चों, इसे इंग्लिश में हम स्लॉटर के नाम से जानते हैं। क्या जानते हैं भाई? स्लॉटर के नाम से जानते हैं। तो स्लॉटर क्या है? वो एक इंसान है जिसे हम कसाई कहते हैं जी। चलिए आगे चलते हैं अगले शब्द के पास। अगला शब्द है प्यारे बच्चों एपियरी, है ना। हमने पहले भी पढ़ा है, एप का मतलब होता है बी। क्या होता है भाई? मधुमक्खी होता है, मधुमक्खी होता है। और जब हम एपियरी की बात करेंगे तो इसका मतलब ये हुआ जहां पर मधुमक्खियों को रखा जाता है, पाला जाता है और वहां पर शहद का क्या किया जाता है, है ना, एकत्रण किया जाता है, शहद एकत्रित किया जाता है। ठीक है, बात समझ में आ गई? क्या हो जाएगा ये? आप प्लेस, एक ऐसा स्थान वेयर, वेयर जहां पर बीज आर केप्ट, जहां पर बीज रखी जाती है, बीज आर केप्ट, जहां पर बीज यानी कि मधुमक्खियां रखी जाती है। मधुमक्खी का पालन आप कह सकते हैं। क्या कर रहे हैं यहाँ पर हम? मधुमक्खी पालन कर रहे हैं, मधुमक्खी पालन कर रहे हैं। ठीक है, मधुमक्खी पालन करना। चलिए भाई आगे चलेंगे अगले वर्ड पर, और अगला वर्ड आप सभी के सामने यहाँ पर नेक्स्ट वर्ड आ गया है भाई, आर्काइव्स। बहुत सारे बच्चे से आर्चीव्स पढ़ रहे होते हैं, आर्चीव्स नहीं होता है भाई, क्या होता है? आर्काइव्स होता है। आर्काइव का मतलब क्या होता है? और व्हाट्सएप का भी आजकल यहाँ पर एक है ना, एक और फीचर आ गया है कि आप अपनी चैट को हिडन रख सकते हो। क्या कर सकते हो? छुपा के रख सकते हो, है ना। यहाँ पर आर्काइव्स का मतलब भी वही है, है ना। ये फोटो चेंज हो गया है, चलिए आर्काइव्स इज अ प्लेस, ठीक है। यहाँ पर ये फोटो इसकी नहीं है भाई, ये फोटो है एक्वेरियम की, राइट। वर्ड चेंज कर लेते हैं, ये फोटो है एक्वेरियम की, राइट। और साथ में हम आर्काइव्स को भी पढ़ लेंगे भाई। एक्वेरियम क्या होता है? एक्वेरियम ऐसा प्लेस होता है जहां पर पानी के अंदर किसको रखा जाता है? मछली को रखा जाता है। क्या कहा जाएगा? आप प्लेस, या फिर आप कह सकते हैं आप box where, where fish are kept, जहां पर फिश रखी जाती है, फिश आर केप्ट, ठीक है। साथ में आपने एक वर्ड पढ़ा अभी, कौन सा वर्ड भाई? अभी आपने पढ़ा एक, है ना, आर्काइव्स। इसे और देख लेते हैं। आर्काइव्स का मतलब क्या होता है? <clears throat> आर्काइव्स का मतलब होता है जहां पर आप अपने पुराने दस्तावेजों को संभाल कर रखते हो, दस्तावेजों का, दस्तावेजों को संभाल कर रखने की जगह, संभाल कर रखने की जगह, जहां पर आप अपने दस्तावेजों को संभाल कर रख देते हो, संभाल कर रखने की जगह, रखने का स्थान, ठीक है। इंग्लिश में कहा जाता है आर्काइव्स। इसे अगर हम इंग्लिश में ट्रांसलेट करेंगे, इंग्लिश में इसे कैसे पढ़ा जाएगा? आप प्लेस, आप प्लेस वेयर, जहां पर important documents, important documents, important documents are kept, ठीक है, जहां पर इनको रखा जाता है, जनरली हाइड करके रखा जाता है, तो इसको हमने रख दिया, संभाल कर रख रहे हैं, इसका मतलब छुपा के रख रहे हैं, हिडन भी हो सकता है, ठीक है। चलिए आगे चलेंगे अगले वर्ड पर। तो बेटा अगला वर्ड है एरेना। एरेना मतलब क्या होता है? आप सभी ने रेसलिंग देखी है, देखी है ना सबने? रेसलिंग जिस प्लेस पर होती है उस प्लेस को, है ना, उस ग्राउंड को हम क्या कहते हैं? इस ग्राउंड को ही हम एरेना कहते हैं। क्या होता है भैया? आ प्लेस फॉर, जहां पर क्या की जाती है? रेसलिंग की जाती है, रेसलिंग की जाती है, जहां पर रेसलिंग की जाती है, ठीक है, जहां पर रेसलिंग की जाती है इस प्लेस को ही हम क्या कहते हैं? बिल्कुल सबने W W E, W W F देखा होगा, है ना, ये भी वही है, ठीक है। जहां पर डब्ल्यू डब्ल्यू ई हमने बचपन से देखा है, उस, उस प्ले को, इस प्ले ग्राउंड को आप क्या कहते हैं भाई? प्लेस फॉर रेसलिंग को आप क्या कहते हैं? एरेना कहते हैं। इसका मतलब इस जगह का नाम क्या होता है? एरेना होता है, ठीक है। चलिए आगे चलेंगे। आर्सेनल, बेटा आर्सेनल आर्मी से रिलेटेड वर्ड है। आर्मी जहां पर अपने जितने भी उनके क्या है एम्यूनिशंस हैं, जितने भी उनकी क्या है एम्यूनिशंस है, एम्यूनिशंस का मतलब हो गया जितने भी उनके पास बारूद होता है बेटा, जितना भी उनके पास क्या होता है बारूद होता है, उनको वो क्या करता है संभाल के रखता है, है ना। जहां पर आर्मी अपनी एम्यूनिशंस को रखती है संभाल कर, छुपा कर, है ना, क्या कहेंगे आप? प्लेस, आप प्लेस वेयर, जहां पर आप place where ammunitions are are kept, आप इस तरह से कह सकते हो। यहाँ पर भी ये सेंस कैसा आता है, छुपा के रखी जाती है, मतलब ये ओपन प्लेस नहीं होता, ये एक कॉन्फिडेंशियल प्लेस होता है। चलिए क्या दिक्कत आ रही है भाई? जी कृष्णा जी, एक ही मैसेज को अगर आप सौ बार कहोगे, सौ बार बताओगे, तो क्या वो मैसेज, क्या वो मैसेज अचानक से कोई इंसान में परिवर्तित हो जाएगा? हम्म, मैजिकल शो चल रहा है यहाँ पर, बताओ क्या आपके एक कमेंट को हम बार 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 पढ़ेंगे तो उससे क्या हमारे सामने वो इंसान आके खड़ा हो जाएगा कि लीजिए मैं प्रकट हो गया, मुझे कृष्णा ने बुलाया था, है? हाँ, आज से ही हम अपनी क्लासेस स्टार्ट कर रहे हैं, जो पीछे रह गया छोड़ दीजिए, आज से आप एक नई क्लास के साथ पढ़ोगे, ठीक है भाई। चलिए चलते हैं अगले शब्द पर बच्चे। अगला शब्द क्या है? असाइलम। जनरली हमने असाइलम मेंटल हॉस्पिटल के लिए यूज किया है। मेंटल हॉस्पिटल के अलावा मतलब असाइलम इज अ प्लेस, ये एक जगह होती है जहां पर या तो दूसरे देश के रेफ्यूजीज को रखा जाता है, ठीक है, दूसरे देश के रेफ्यूजीज को रखा जाता है, शरणार्थियों को रखा जाता है, या फिर पागलों को रखा जाता है, ठीक है भाई। क्या कहेंगे? A place, a place फॉर किसके लिए भाई, किसके लिए? या तो पॉलिटिकल रेफ्यूजीज, क्या कहेंगे? फॉर पॉलिटिकल रेफ्यूजीज, रेफ्यूजीज के लिए रखा जाएगा भाई, या फिर और, और इंसेन्स। इंसेन्स का मतलब क्या होता है भाई? जो पागल होते हैं, इंसेन पीपल, है ना। इंसेन का मतलब क्या हो गया? जो पागल है। पागल लोगों के लिए, पागल खाने को भी हम क्या कहते हैं? असाइलम कहते हैं, है ना। पागल खाने को भी हम क्या कहते हैं? पागल खाने को भी हम क्या कहते हैं? असाइलम ही कहते हैं। मेंटल असाइलम आपने सुना होगा, ठीक है, मेंटल असाइलम बोला जाता है। तो असाइलम का मतलब होता है जहां पर जिनको जरूरत है हेल्प की उन्हें रखा जाएगा, ठीक है जी। चलिए आगे चलेंगे अगले वर्ड पर। अगला वर्ड है एवियरी। पहले भी मैंने आपको बताया है, कहीं पर भी एव लिखा होता है समझ जाओ कि उड़ान से रिलेटेड कोई वर्ड लिखा होगा। क्या लिखा होगा? उड़ान से रिलेटेड कोई वर्ड लिखा होगा। एवियरी का मतलब होता है जहां पर उड़ने यानी कि पक्षियों को रखा जाता है, उड़ने वाली चीजें। आप प्लेस वेयर, जहां पर बर्ड्स को रखा जाता है, birds are kept, a place where birds are kept, ठीक है। हिंदी में ऐसा कोई वर्ड होता नहीं है, हम इसे पिंजरा कह देते हैं, ठीक है ना, इसे हम केज कह देते हैं। क्या कह देते हैं? केज कह देते हैं। पर एवियरी एक बड़ी जगह भी हो सकती है, एक बड़ा घर हो सकता है जहां पर तरह तरह के पक्षियों को रखा जा सकता है, ठीक है। चलिए आगे चलेंगे अगले वर्ड पर भाई। अगला वर्ड है बुरो। बुरो का मतलब होता है बिल, है ना। अगर कोई एनिमल अपने बिल को यानी कि जमीन के अंदर अपने बिल को बनाता है और उसी में रहता है तो उसे हम क्या कहेंगे भाई? उसे हम कहेंगे बुरो, है ना भाई। ब्रो नहीं है, ब्यूरो आप पढ़ सकते हो, ठीक है। क्या पढ़ा जाता है इसे? बुरो पढ़ा जाता है। चलिए क्या है ये? ये एक ऐसा, एक ऐसा घर है जो एनिमल्स जमीन के अंदर बनाते हैं, ठीक है। A house, a house of, a house of आप कह सकते हैं रैबिट, रैबिट, रैट, और आप कह सकते हैं ये घर कैसा होगा? अंडरग्राउंड होगा, है ना। ये हाउस कैसा होगा? अंडरग्राउंड होगा। तो आप यहाँ पर अंडरग्राउंड वर्ड का भी यूज कर सकते हैं। एन अंडर, है ना, आप कह, कह सकते हैं an underground house of rabbit, rat, या फिर किसी और तरह का कोई स्नेक हो गया, है ना। इनके भी क्या होते हैं, इसी तरह के घर होते हैं, जमीन के अंदर ये बिल बना के रहते हैं। अगला शब्द देखेंगे, देखिए अभी हमने एक वर्ड पढ़ा था आर्सेनल, और ये है कैश, है ना। यहाँ पर भी सेम आर्मी क्या करती है, अपने जितने भी उनके पास में आर्म्स और एम्यूनिशंस है उन्हें रखती है, वहां पे हाइड करके रखा जाता है। यहाँ पर भी हाइड, देखिए एक कॉन्फिडेंशियल प्लेस तो होगा ही, ऐसा नहीं कि मार्केट में ले जाकर रख दिया। तो दोनों का मीनिंग ऑलमोस्ट सेम है, आपको दोनों ही वर्ड में से कोई एक ही पूछा जाएगा, दोनों साथ में नहीं आएंगे कि अगर पूछ लिया जाए where ammunitions and arms are kept और आपके पास ऑप्शंस में दोनों हो, ऐसा कभी नहीं होगा, ठीक है। बाकी आपने कैश मेमोरी आपने भी पढ़ी है, कैश का मतलब होता है हिडन, कोई भी चीज कैसी है, हिडन है। क्या लिखा जाएगा? आप प्लेस A place where where arms and arms and weapons, है ना, जितने भी क्या है भाई वेपन्स हैं, वेपन्स आर केप्ट, जहां पर वेपन्स रखे जाते हैं। वो क्या था, बारूद था, बारूद को छुपा के ही रखा जाएगा, ये भी छुपा के ही रखा जाएगा, लेकिन यहाँ पर आपके, वहां पर एम्यूनिशंस थी, यहाँ पर आपका क्या है, आपके पास बंदूकें और उस तरह के जितने भी आर्म्स हैं, यानी कि जितने भी बाकी सारी चीजें हैं, ठीक है, गोलियां हो गई, बॉम्ब वगैरह हो गए। चलिए आगे चलते हैं। अगला वर्ड है भाई कैरावैन, और कैरावैन का मतलब या फिर कारवा आप कह सकते हैं, एक ऐसा घर जो एक गाड़ी में बना हुआ होता है, है ना। आपने आजकल बहुत सुना होगा, एक बहुत मतलब वायरल सा ही हो रखा है वो वीडियो, आ, तो एक लड़की आती है, ऑल ऑफ सडन बात करती है और बोलती है हाय मेरा नाम प्रिया है और मैं वैन में रहती हूँ, है ना, ये आपने बहुत सुना होगा। तो ये क्या है भाई, वो वैन में रहना क्या है भाई, कैरावैन, उसे क्या कहा जाता है, कैरावैन कहा जाता है। काफिला, बहुत ही बढ़िया, है ना, क्या कहा जाएगा, कारवा, काफिला, इस तरह से कहा जाएगा। गाड़ी में घर, है ना, अ हाउस, अ हाउस, है ना, इन अ कार हो सकता है, a house in a car, या फिर आप कह सकते हैं जिप्सी, है ना, जिप्सी में अगर किसी ने अपना घर बना रखा है तो उसे भी हम क्या कहेंगे, कैरावैन, कारवा या फिर काफिला कहेंगे, ठीक है। चलिए अगला शब्द देखेंगे बच्चों, कसीनो। ये तो आपने बहुत बार सुना है, है ना। ये क्या होता है, ये एक जुए की टेबल होती है, मतलब एक टेबल पर किस, कुछ गेम्स होते हैं और गेम्स इसलिए खेले जाते हैं क्योंकि गैम्बलिंग होती है। ये बेसिकली मनी लॉन्ड्रिंग में आजकल बहुत हेल्प करती है लोगों को। मनी लॉन्ड्रिंग का मतलब होता है कि जो उन्होंने आ, सही तरीके से पैसा नहीं कमाया है वो वहां जाकर वो लगा देंगे और वहां से जब पैसा आएगा तो उसे वो गिफ्ट फॉर्म में दिखाकर अपने टैक्सेस को बचा लेते हैं। इसके अलावा देखिए गैम्बलिंग हमेशा से ही सबसे खराब एक खेल है, ये नहीं खेलना चाहिए क्योंकि बहुत सारे लोगों का इतना नुकसान होता है कि घर तक बिक जाता है, ठीक है भाई। ये क्या है आपका कसीनो, क्या है, a table for gambling games. क्या कहा जाएगा, गैम्बलिंग गेम्स। गैम्बलिंग गेम्स के लिए कोई अगर टेबल है उसके लिए उसी को हम क्या कहते हैं, कसीनो कहते हैं। A table for gambling games, ठीक है। गैम्बलिंग गेम्स खेलने के लिए जिस टेबल की बात की जाती है उसी को कसीनो कहा जाता है। चलिए मैम, आप तो लाइव यूट्यूब पे फ्री चला रहे हो तो ऐप्स में चार्जेस लेने से क्या मतलब? भाई ऐप्स में चार्जेस कहाँ से आ गए? हमारा बैच तो फ्री है बेटा, किसकी बात कर रहे हो आप? और अगर आप किसी पेड बैच की बात कर रहे हो तो देखिए, कोई भी अगर हम संस्था चला रहे हैं, है ना, कोई भी संस्था चला रहे हैं तो उसमें टीचर्स इन्वॉल्व होते हैं, है ना, इलेक्ट्रिसिटी लगती है और भी सौ तरह के और खर्चे होते हैं। जो भैया अभी क्लास लगा रहे हैं इनका खर्चा, जिसने हमारी क्लास की टाइपिंग की है उनका खर्चा, आप समझ पा रहे हैं? तो हर तरह का खर्चा होता है, समझ रहे हैं कि नहीं आप? मुझे लगता है कि आप मेरी बात समझ गए होंगे। अगर मैं आपसे कहूं कि एक काम कीजिए, सुबह से लेकर शाम तक आप मेरे नोट्स लिख के मुझे दे दीजिए, जो मैं क्लास में पढ़ा रही हूँ ना, आप मुझे बस वो लिख के दे दीजिए। आपके मन में आएगा मैं इतना कुछ कर रहा हूँ तो मुझे उसके बदले में कुछ तो मिलना चाहिए, है ना। तो चार्जेस बहुत नॉमिनल है, आप लोगों की फीस तो बहुत कम है। और अगर आप संस्थाओं को देखोगे तो वहां पर बीस बीस हजार रुपए में कोर्स बिकते हैं। ऑफलाइन जाकर देखो आपको पता लगेगा।
चलिए आगे चलते हैं अगले वर्ड पर। अगला वर्ड है बेटा सिमेट्री, जिसे हम जिसे हम कहते हैं हिंदी में भाई क्या कहते हैं, कब्र कहते हैं। क्या कहते हैं? जहां पर कब्र रखी जाती है, यानी कि कब्रिस्तान। क्या कहा जाता है इसे? कब्रिस्तान कहा जाता है। ये है आपका कब्रिस्तान। अब कब्रिस्तान एक ऐसी जगह होती है जहां पर है ना डेड बॉडीज को बरी यानी कि दफनाया जाता है। क्या हो जाएगा? आ, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर कुछ वर्ड्स हैं जो आपको ध्यान रखने हैं। अ ग्रेवयार्ड, क्या कहा जाता है? अ ग्रेवयार्ड एक ऐसी जगह, खाली जगह है ना, जो ग्रेवयार्ड है यानी कि जहां पर हरियाली हल्की फुल्की दिखाई देगी। अ ग्रेवयार्ड वेयर, जहां पर, जहां पर क्या होगा, जहां पर डेड बॉडीज को, dead bodies are, dead bodies are buried, है ना, जहां पर इन्हें क्या किया जाता है, दफनाया जाता है, बरी किया जाता है। चलिए आगे चलते हैं अगले वर्ड पर। भाई चैलेट करके एक वर्ड होता है, इस तरह का घर आपने देखा होगा, ये अब तो मतलब इंडिया में भी कुछ प्लेसेस पे आपको दिख जाएगा जहां पे स्नोफॉल होता है जनरली वहां पर ये घर बनाया जाता है। तो पहली बार जो ये घर बना था जिसे हम चैलेट कहते हैं, ये स्विस के पीजेंट ने बनाया था, यानी कि स्विस के फार्मर ने बनाया था। किसने बनाया था? स्विस पीजेंट ने, स्विट्जरलैंड के किसने बनाया था भाई? फार्मर ने बनाया था, स्विस पीजेंट, ठीक है। तो इसके साथ ये नाम जुड़ा ही हुआ है कि मुझे उस तरह का घर चाहिए जैसा स्विट्जरलैंड के पीजेंट्स रहते हैं। सोचिए आज के टाइम पर हम इसे कितना लेविश और कितना मतलब लग्जूरियस काइंड ऑफ चीज समझते हैं कि ये तो यार बहुत ही जबरदस्त दिखाई दे रहा है, है ना। चलिए तो क्या कहा जाएगा? A house of, a house of a Swiss peasant. क्या कहा जाएगा? पीजेंट का मतलब होता है बेटा फार्मर, ठीक है। तो जहां पर स्विट्जरलैंड में इस तरह के घर किनके होते थे? जो है फार्मर्स यानी कि किसानों के होते थे, ठीक है। और वहीं से ये क्या आया था, घर का एक पैटर्न आया था कि बर्फ जो है वो स्लैंट हो जाएगी, है ना, स्लैंट होने की वजह से वो स्लोप डाउन हो जाएगी, नीचे गिर जाएगी। चलिए जी, happy new year, happy new year. कैसे हैं भाई आदित्य आप? चलिए आ जाइए नेक्स्ट वर्ड देखेंगे, क्लोक रूम। क्लोक रूम क्या होता है? क्लोक रूम एक ऐसा स्थान होता है जहां पर हम अपने सामान को रख सकते हैं, है ना, अपने सामान को रख सकते हैं, अपने लगेज को रख दे, रख सकते हैं। ये जनरली आपको वहां मिलेगा जहां पर, जहां से आप ट्रैवल कर रहे होते हो, जहां पे आप रुक सकते हो। जंक्शंस पे मिलता है, है ना, रेलवे स्टेशन पे मिलता है, आपके एयरपोर्ट्स पे मिलता है। तो क्लोक रूम क्या है? एक ऐसी जगह है जहां पर लगेज रखा जाता है। क्या लिखा जाए? अ प्लेस, ये एक स्थान है, है ना। ये कहाँ मिलेगा आपको? आपको ये मिलेगा या तो एयरपोर्ट पे या फिर रेलवे स्टेशन पे। A place at a railway station, a railway station कहाँ मिलेगा? रेलवे स्टेशन पे मिलेगा। और, और कहाँ मिलेगा? एयरपोर्ट पे मिलेगा। और एन एयरपोर्ट, है ना, आपको एयरपोर्ट पे मिल सकता है। To, to, to keep, to keep your luggage safe, ताकि आप अपना जो लगेज है वो सेफली रख पाए, है ना। To keep your luggage, सेफ, ठीक है, यहाँ पर आप अपना लगेज सेफ्टी के साथ रख सकते हैं, जहां पर लोग अपना लगेज रखते हैं। बहुत ही बढ़िया, मथुरा जंक्शन पर भी है मैम, बहुत बढ़िया जी, मथुरा वाले। चलिए आगे चलेंगे भाई, अगला वर्ड है डी कैंटर, है ना। डी कैंटर क्या होता है बेटा? कैंट से ही समझ जाइए, कैन समझ जाइए, है ना। कैन क्या होता है भाई? कैन एक ऐसा बर्तन सा होता है जिसके अंदर या तो हम ड्रिंक्स पीते हैं, एनर्जी ड्रिंक्स, है ना, कोल्ड ड्रिंक्स, या फिर अल्कोहलिक ड्रिंक्स पीते हैं। अब ये क्या है भाई? कैंटर हो गया, इसका मतलब क्या हो गया? ये कुछ अलग बात कर रहा है। ये कह रहा है कि शराब की ऐसी एक बॉटल जो बहुत ही साज सज्जा जिसमें दिखाई देती है, डेकोरेटिव सी दिखाई देती है, ठीक है। तो ये बॉटल है, डिजाइनर बॉटल आप कह सकते हैं। द वर्ड इज डिकैंटर, क्या लिखा जाएगा भाई? एन सजी हुई सी बॉटल होती है, कभी कभी इस पे डायमंड्स भी लगे हुए होते हैं, मतलब इतनी ज्यादा लोगों को क्या होती है, इसका बहुत क्रेज होता है, कितनी अच्छी बॉटल है तुम्हारे पास में, ऐसा करके ना। एन ऑर्नामेंटेड, ठीक है, ये क्या है? ऑर्नामेंटल बॉटल है, ऑर्नामेंटल बॉटल, ये ऑर्नामेंटल बॉटल है जिसे आप किस क्या करने के लिए रखते हो? ड्रिंक्स या फिर अल्कोहलिक ड्रिंक्स रखने के लिए रखते हो। An ornamental bottle for holding, क्या करेंगे भाई, जिसमें हम होल्ड करेंगे, फॉर होल्डिंग ड्रिंक्स, ठीक है भाई, सिर्फ ड्रिंक्स लिख लेते हैं, ड्रिंक्स और अल्कोहलिक ड्रिंक्स, अल्कोहलिक ड्रिंक्स, ठीक है भाई, अल्कोहलिक ड्रिंक्स को रखने के लिए भी हम इसका यूज करते हैं। चलिए आगे चलेंगे अगले वर्ड पर। डेन तो आप सभी जानते हैं, मैंने सोचा कि बहुत दिन हो गए है ना, मेरे बाल भी शेर जैसे कम नहीं है, है ना, तो बहुत दिन हो गए तुम सिर्फ शेरनी शेरनी देख रहे थे, तो मैंने सोचा कि आज शेर भी दिखा देते हैं तुम्हें, ठीक है, तो इसलिए मैं एक शेर भी ले आई। और शेर की गुफा को ही हम क्या कहते हैं, क्या कहते हैं भाई? डेन कहते हैं, है ना। शेरनी तुमने बहुत देख ली, आज तुम शेर देखो, ठीक है भाई। डेन का मतलब होता है गुफा, किसकी गुफा? शेर की गुफा, ठीक है भाई, शेर की गुफा, आ हाउस ऑफ लायन। चलिए ठीक है, आ हाउस ऑफ लायन, चलो ये बहुत सही था, है ना। देखो बेचारा मुझसे तो शांति दिखाई दे रहा है, मुझे तो लग रहा है कि इसकी और मेरी फाइट होगी तो यही हार जाएगा एक बार को। चलिए एक शेरनी दूसरे शेर को देखती हुई। चलिए भाई आगे वर्ड देखेंगे। अगला जो वर्ड है बच्चों, अगला जो वर्ड है वो है आपका डिस्पेंसरी। चलिए डिस्पेंसरी तो आप सभी समझते हैं। देखिए डिस्पेंसरी में एक वर्ड है डिस्पेंस। डिस्पेंस का मतलब होता है अलग करना, है ना, अलग करना मतलब बांटना। यहां पर क्या किया जाता है? बांटा जाता है, बांटने का काम किया जाता है, है ना। डिस्पेंसरी, एरी का मतलब हो गया अ प्लेस, एपियरी, एवियरी, है ना, ये क्या है? अ प्लेस है। तो ये एक ऐसी जगह है जहां पर बांटी जाती हैं दवाइयां, है ना। तो ये अभी कुछ समय पहले काफी न्यूज में थी ये जो है दिल्ली की एक होम्योपैथिक जो है क्या है डिस्पेंसरी थी, जिसके साइड में लिखा हुआ था, देखिए जीवन दायिनी वाटिका, और फिर आगे लिखा था दवा खाना। ठीक है भाई, क्या लिखा था? जीवन दायिनी वाटिका। काफी मतलब इंस्टाग्राम पे भी, भी वायरल हो गए थे। तो ये कौन थे भाई? जीवन देने वाली वाटिका है। इस वाटिका में वो सारी जड़ी बूटियां मिलेंगी जहां से आपको जीवन मिल सकता है। चलिए भाई, है ना, ये फिर यहाँ इसको कॉपी करके काफी सारी जगह पर इस तरह के जो है डिस्पेंसरीज बनाई गई थी। ठीक है भाई, डिस्पेंसरी क्या है वैसे जनरल सेंस में कहें, अ प्लेस, अ प्लेस वेयर जहां पर मेडिसिन आर कंपाउंडेड, क्या लिखा जाएगा? जहां पर medicine are, medicine are compounded, जहां पर मेडिसिन रखी जाती है, ठीक है, और डिस्ट्रीब्यूटेड भी कह सकते हो क्योंकि बांटना वर्ड है। ठीक है, चलिए, हाँ देख रहे हैं कोई तो आ नहीं रहा जीवन देने वाले के पास में बैठकर अंकल जी आराम से न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं, है ना। चलिए आज की ताजा खबर। <laughs> चलिए आगे चलेंगे भाई, अगला वर्ड है डॉर्मिटरी। डॉर्मिटरी का मतलब क्या होता है? डॉर्मिटरी आप हॉस्टल जैसा समझ सकते हैं, ठीक है, पर ये हॉस्टल नहीं होता है। जैसे हम लोग कहीं पर घूमने को जाते हैं तो हम कहते हैं कि हमने वहां पर हॉस्टल ले लिया था। हॉस्टल नहीं होता है बेटा, वो लिखा भले ही बाहर हॉस्टल हो, हॉस्टल तो छात्रावास होता है, तो आपको स्टूडेंट होना जरूरी होता है। डॉर्मिटरी में तो कोई भी रह सकता है, वर्किंग प्रोफेशनल्स भी रह सकते हैं। तो ये आप कह सकते हैं एक तरह का हमारे आ, अगर हम अपनी तरफ से कहें तो पीजी हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। शयन यान, बहुत बढ़िया, ये कह सकते हैं, है ना। अगर हम इसे आश्रम कहें, क्या है भाई, आश्रम कहें तो वो भी गलत नहीं होगा, ठीक है, आश्रम में रुके हुए हैं, ठीक है। तो डॉर्मिटरी क्या होता है? या प्लेसेस ऑफ बेड्स, ठीक है, ये क्या है? A places, a place of beds, जहां पर बेड्स आपको दिखाई देंगे, ठीक है, जहां पर आप रह सकते हो, सो सकते हो, फॉर, फॉर है ना एनीबडी, ठीक है, कोई भी जाके वहां पे रुक सकता है। जनरली ट्रैवलर्स के लिए इसे हम यूज करते हैं, फॉर एनीबडी, आप कह सकते हो कोई भी जाकर वहां पर रुक सकता है, ठीक है। और ये बहुत कम स्पेस आपको मिलता है डॉर्मिटरी में, ठीक है। चलिए आगे चलेंगे भाई, अगला देखेंगे वर्ड डॉविकट, है ना। डॉविकट का मतलब क्या होता है, ठीक है, जिसमें डव, डव साबुन तो आप सभी जानते हैं, डव के ऊपर एक बर्ड बना होता है, है ना, उस बर्ड को ही डव कहा जाता है। यानी कि आप कह सकते हैं प्यारा सा छोटा सा आ, जो है पिजन का बच्चा, है ना, पिजन के बच्चे को भी डव ही कहा जाता है। तो डव कॉट क्या होगा भाई, जहां पर पिजन्स रहते हैं, ठीक है, ये क्या कहेंगे, ये जनरली या तो एक बॉक्स हो सकता है या फिर एक नेस्ट हो सकता है, ठीक है, आप इसे बॉक्स कह सकते हैं या फिर नेस्ट, क्योंकि पक्षी है तो नेस्ट में ही रहेगा। अ बॉक्स और अ नेस्ट, नेस्ट ऑफ किसका भाई, डव का, है ना, डव का या फिर पिजन का, किसका भाई, पिजन का, पिजन रहेगा या फिर डव रहेगा, है ना, पेंडुक, बहुत बढ़िया। चलिए आगे चलेंगे अगले वर्ड पर। अगला वर्ड है बेटा डोवर। डोवर क्या होता है भाई, जैसे अभी हमने स्विस के लोगों का घर देखा, वहां के फार्मर्स का घर देखा, ये जो डोवर है ये किससे रिलेट करता है बेटा, अरब से रिलेट करता है। अरब के लोगों के घरों को डोवर कहा जाता है। क्या कहा जाता है, डोवर कहा जाता है। तो a place, a house of, आप क्या कह सकते हैं, अ हाउस ऑफ एन अरब, ठीक है, ठीक है, अरब का कोई इंसान है, अरेबियन भी कहा जा सकता है। अरब के इंसान को हम क्या कहते हैं, उनके घरों को हम क्या कहते हैं। अच्छा यहाँ पर जो है मुझे भी देख रही थी मैं, यहाँ पर एक जो है प्यारी सी भूतनी सी दिखाई दे रही है, तो समझ जाओ फिर। <laughs> ठीक है, तो रात को बाहर नहीं निकलना, अरब में इस तरह का करतब करती हुई महिला आपको दिखाई दे सकती है। ठीक है, फिर मत कहना कि मैम <laughs> बचा लो हमें, बस आप आप ही इस चुड़ैल का सामना कर सकती हो। चलिए अगला वर्ड देखेंगे बच्चे, ड्रे। ड्रे क्या होता है भाई? ड्रे होता है हमारी प्यारी सी गिलहरी होती है ना, उसके घर को हम ड्रे कहते हैं। ठीक है, गिलहरी का घर, किसका घर? गिलहरी का घर। भाई गिलहरी अपने आप से लिख लेना वरना मैं गलत ना लिख दूं। गिलहरी का घर, ठीक है, चलिए गिलहरी का घर, समझ आना भाई, मेरी हिंदी की जो स्पेलिंग्स है वो गलती हो सकती है। ठीक है, हाउस ऑफ क्या कह सकते हैं, हाउस ऑफ, जनरली ये हाउस नेस्ट के जो है नेस्ट की शेप में ही होता है, हाउस के प्लेस पर हम नेस्ट भी कह सकते हैं। ठीक है, तो क्या है, घोंसला है ये, किसका? ऑफ, ऑफ आ स्क्विरल, किसका भाई? स्क्विरल का। ठीक है भाई, स्क्विरल का घर है, स्क्विरल का घर है, किसका? स्क्विरल का घर है। <clears throat> स्क्विरल का घर मतलब कि आपकी जो क्या है प्यारी सी गिलहरी है उसका घर। तुम लोग लिख के तो बता दे करो, है ना, गिलहरी कैसे लिखते, सही लिखा था मैंने, चलो बढ़िया है, सही लिखा होगा। चलिए अगला वर्ड देखेंगे बच्चों, एरी। दोनों को हम एरी ही पढ़ते हैं। एरी कहाँ को जा रही तू, है ना, वही यही है भाई। जब हम किसी प्रे बर्ड को यानी कि शिकारी बर्ड के घोंसले को देखेंगे तो उसे हम नेस्ट ना कह के एरी कहते हैं। ठीक है, a house of a bird of prey, ठीक है, अ बर्ड ऑफ प्रे, ठीक है, शिकारी पक्षी के घर को क्या कहा जाता है? एरी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? एरी कहा जाता है। चलिए अगला शब्द देखेंगे बच्चों, ग्रेनरी। भाई जहां पर क्या रखे जाएंगे? ग्रेन्स यानी के अनाज रखे जाएंगे, अनाज रखे जाएंगे, अनाज रखने की जगह, ठीक है, अनाज रखने की जगह। अब मुझे नहीं पता कि आप लोग अनाज कहाँ पर रखते हैं, ठीक है, अनाज रखने की जगह को हम क्या कहते हैं, आप अपनी लैंग्वेज में मुझे बताइएगा। हम यहाँ पर कहेंगे अ प्लेस, अ प्लेस और हाउस, है ना, ये घर जैसा ही दिखाई दे रहा है, where where grains are kept, जहां पर ग्रेन्स रखे जाते हैं, ठीक है, जहां पर अनाज को रखा जाता है, ग्रेन इज केप्ट भी लिख सकते हैं, ठीक है, टू कीप ग्रेन्स, ठीक है, जहां पर ग्रेन्स को रखा जाता है, ठीक है, जहां पर ग्रेन्स को रखा जाता है, है ना, गलत स्पेलिंग लिखी है। चलिए, जहां पर ग्रेन्स को रखा जाता है, दोनों ही सही होती है वैसे, अमेरिकन और ब्रिटिश का फर्क है, जो पहले स्पेलिंग लिखी थी वो भी सही थी। जिम्नेजियम तो बहुत अच्छे से जानते हो, हम लोग तो सिर्फ इसे जिम जिम कहते हैं, है ना, और आप सभी जानते हो कि मैंने जो है न्यू ईयर का रेजोल्यूशन यही लिया है कि मैं हर रोज है ना। जिम जाऊंगी, संडे को तो छुट्टी होती है, उस दिन तो मैं नहीं जाऊंगी। और इसके अलावा मैं कोई भी फास्ट फूड, है ना, आज से नहीं खाऊंगी। मतलब बहुत मुसीबत हो गई तो तो खा लूंगी, कुछ है ही नहीं खाने को तो फिर तो करना पड़ेगा, वरना हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ मैंने खुद को प्रॉमिस किया है कि मैं आज से यानी कि 2024 में क्या नहीं करूंगी, कोई भी फास्ट फूड नहीं खाऊंगी। मान लो कि ऑफिस में ब्रेकफास्ट में अब मैगी ही बनी है तो फिर खानी पड़ेगी, जब अपने पास ऑप्शन नहीं है तो खा लूंगी, खुद से खरीद कर, है ना, नहीं खाऊंगी। कोई पार्टी में भी मैं कोशिश करूंगी कि मैं नहीं खाऊंगी, है ना। तो जिम्नेजियम क्या होता है भाई, जहां पर हम एक्सरसाइज करते हैं, ये भी मैंने स्टार्ट कर दिया। थोड़े दिनों में आपको अपनी मोटी मैम पतली मैम में दिखाई देगी। चलिए जी, न्यू ईयर रेजोल्यूशन के साथ में लास्ट वर्ड आपका जिम है, सभी जानते हैं ये क्या होता है। A place, a place where, जहां पर, जहां पर एक्सरसाइजेस, जहां पर एक्सरसाइजेस आर डन की जाती हैं, जहां पर एक्सरसाइजेस की जाती हैं उसी प्लेस को हम क्या कहते हैं, जिम कहते हैं। और सही जो वर्ड है वो जिम नहीं है, जिम्नेजियम है। क्या है भाई, जिम्नेजियम इसका सही वर्ड है। चलिए भाई, यहाँ पर और ये है आज का लास्ट वर्ड। तो मिलेंगे हम लोग अब ग्रामर की क्लास में। तो स्टूडेंट्स एक बात और बतानी थी, जिन्होंने इस साल सीपीओ दिया है, है ना, जिनका जो पेपर वन है, जिसे हम टीयर वन कहते हैं, पेपर वन जो है, है ना, इस बार इन्होंने टर्म्स अपने चेंज कर दिए, पेपर वन यानी कि टीयर वन जिनका क्वालिफाई हुआ है और आठ जनवरी को जिनका भी पेपर है, आठ जनवरी दो हज़ार चौबीस को आपका पेपर है, है ना, दो हज़ार चौबीस आठ जनवरी को जिनका भी पेपर है, उन सभी के लिए पेपर टू की क्लास, ये पेपर टू की क्लास है, पेपर टू जिसमें केवल और केवल इंग्लिश आता है। क्या आता है बेटा उसमें, इंग्लिश ही आता है और इंग्लिश के हमारे 200 क्वेश्चंस आते हैं, 200 क्वेश्चंस 200 मार्क्स में आते हैं, है ना। और इसकी अभी तक हमारी यूट्यूब पर क्लासेस नहीं लगी थी, तो आज से आप सभी की जो भी ये पेपर जिन्होंने भी क्वालिफाई किया है उनके लिए आज से हर रोज शाम को सात बजे ढाई तीन घंटे की आपकी क्लास रहेगी। टॉपिक वाइज हम वहां पर क्वेश्चंस करने वाले हैं। तो आप सभी, आप सभी जो भी बच्चे हैं जिनको भी प्रैक्टिस करनी है, है ना, नैरेशन की, वो आज सभी जो है शाम को सात बजे सेम चैनल पर आप सभी जुड़ जाना, ताकि आपकी भी प्रैक्टिस हो जाए। ठीक है भाई। एक बच्चे का एक क्वेश्चन था कि मैम आइकोनोलेट्री और सिम्बोलेट्री में कोई फर्क होता है? नहीं भाई, कोई फर्क नहीं होता, ऑलमोस्ट सेम है। सिंबल्स जो होते हैं वो आइकन से थोड़े से अलग होते हैं, है ना। सिंबल जैसे सिंबल्स तो मैंने ये भी बना दिया है ना, पर ये आइकन नहीं है, है ना। अगर मैं सिर्फ इसको इतना लूंगी तो ये सिंबल है बेटा, है ना, ये क्या है आपका सिंबल है। लेकिन अगर मैं इसको बॉक्स में रख देती हूँ, एक एक आइकन जो होता है वो शेप्ड होता है, पूरी तरह से बंद होता है, तो बंद होगा तो आइकोनो हो जाता है, ठीक है। तो दोनों ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सेम है, आइकन्स या फिर हम सिंबल्स की बात करें, ऑलमोस्ट मीनिंग सेम है। चलिए भाई नेक्स्ट क्लास में यानी कि ग्रामर की क्लास में मिलेंगे आज दोपहर एक बजे। आर्टिकल्स के क्वेश्चंस मैं अभी नहीं करा रही हूँ, आर्टिकल्स और एडजेक्टिव्स के दोनों के मिक्स क्वेश्चंस हम बाद में करेंगे। आज हम एडजेक्टिव्स टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं, तो सभी लोग एडजेक्टिव्स में जुड़ जाएंगे, यानी कि एडजेक्टिव की क्लास में जुड़ जाएंगे दोपहर एक बजे। चलिए मिलते हैं आपसे क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, take care of yourself, bye bye.